Hello students, today we will discuss about a poem Dust of Snow by Robert Frost. अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। तो आज हम डिस्कस करेंगे dust of snow by Robert Frost के बारे में। तो चलिए सबसे पहले उसकी टेक्स्ट को स्टडी करते हैं। पोएम का बैकग्राउंड है कि पोइट एक हेमलॉक ट्री के नीचे खड़ा है एक सैड मूड में, और उसके मन में उदासी के विचार आ रहे हैं। तो अब शुरू करते हैं इस पोएम को। The way a crow shook down on me. Poet कहता है कि मैं एक हेमलॉक ट्री के नीचे बैठा हूँ और उस पर एक क्रो बैठा हुआ है। क्रो ने उस पेड़ को हिलाया, उस पेड़ के ऊपर the dust of snow, dust of snow थी, और वो शूक करने से, हिलाने से वो उसके ऊपर गिरी। From a hemlock tree. Crow की हरकत से dust of snow, जो उसकी बिल्कुल महीन कण थे बर्फ़ के, वो उसके ऊपर गिरे। Has given my heart a change of mood. Poet कहता है कि उस हेमलॉक ट्री के ऊपर से क्रो के द्वारा डस्ट को सूख करके गिराने से उसके हार्ट चेंज हो गया। कैसे चेंज हो गया? क्योंकि वो सैड मूड में बैठा था और उसने फिर सोच लिया कि ऐसा करने से मेरे मन की जो भावना बदल जाएगी। And saved some part of a day I had ruined, और जो उसने समय बर्बाद किया था वो उसने बचा लिया। तो अब हम बात करते हैं इसके फिगर ऑफ स्पीच की, जिसमें अलिट्रेशन अनुप्रास अलंकार है। तो दो लाइनें हमने टच की है, has given my heart, has and heart, दूसरे में है सेव्ड सम, तो दोनों ही अनुप्रास अलंकार है। अब बात करते हैं पोइट का जो मूड है वो सैड है, वो किस वजह से हुआ है सैडनेस है। एक तो हेमलॉक ट्री और एक क्रो, ये दोनों ही इसमें नेगेटिव अप्रोच देते हैं, लेकिन पोइट ने इन दोनों को पॉजिटिव लिया है। अब बात करते हैं इस पोएम में rhyme Scheme की। तो rhyme Scheme इसमें crow, me, snow, tree, heart, mood, part and rude, इन सब में जैसे लिख रखी है वैसे आप लोग इसमें बना सकते हैं। अब बात करते हैं इसकी समरी की। तो इसकी समरी हम लाइन टू लाइन डिस्कस करते हैं। Dust of Snow is an interesting poem by Robert Frost. Robert Frost के द्वारा लिखी हुई एक इंटरेस्टिंग पोएम है। The poem tells us about a simple scene, एक सरल सा दृश्य हमें प्रस्तुत करती है। Poet is standing under a hemlock tree, एक हेमलॉक ट्री के नीचे पोइट खड़ा हुआ है। It is very cold, बड़ी ठंड थी। A crow is sitting on the hemlock tree, और एक क्रो उसके ऊपर बैठा हुआ है। The crow shakes the hemlock tree, crow अपनी हरकत से, हलचल से उस पेड़ को हिलाता है। The snow falls on the poet, और उसके ऊपर जो स्नो की डस्ट थी वो पोइट के ऊपर गिर जाती है। He feels a change in mind, poet के मन में एक बदलाव आ जाता है। The dust of snow has removed his sadness. तो पोइट उस डस्ट के गिरने से अपने अंदर एक बदलाव महसूस करता है और अपने सैडनेस को हटा देता है। The hemlock is a poisonous tree, the crow is a symbol of sorrow. Hemlock और क्रो दोनों ही नेगेटिव थॉट देते हैं, लेकिन इन दोनों की हरकत करने से पोइट ने ये महसूस किया कि जब ये भी सैड मूड में नहीं है तो मैं क्यों अपने दिन ख़राब करूं, अपना मूड क्यों ख़राब करूं, मुझे भी एक्टिव रहना चाहिए, इनएक्टिव नहीं होना चाहिए। तो उन दोनों नेगेटिव अप्रोच वाले ऑब्जेक्ट्स की वजह से पोइट ने ये सीख ली और उसने अपना मूड चेंज कर लिया। The dust of snow is a symbol of death, और जो उसके ऊपर dust of snow गिरी थी वो भी मृत्यु का एक प्रतीक है। लेकिन उसकी हलचल से पोइट के मन में एक बदलाव आया। The crow shakes dust of snow, crow ने जो डस्ट को उसके ऊपर गिराया, it is a sign of new life. उसने महसूस किया कि बर्फ़ में भी हरकत है। इसके गिरने से उसके मन, उसका मूड चेंज हो गया और उसको एक न्यू लाइफ का साइन मिला। It removes the sadness of the poet, और उस dust of snow के गिरने से उसके मन के अंदर जो सैडनेस थी वो दूर हो गई। The poet gets busy with his work like a crow, और जिस प्रकार नेगेटिव अप्रोच होने के बावजूद भी क्रो ने dust of snow को सूख करके हेमलॉक ट्री से गिराया था और पोइट के ऊपर गिरी थी और पोइट का मूड चेंज हुआ था, इसी प्रकार पोइट ने अपने आप को लाइफ के वर्क में बिजी कर लिया और उसने इनएक्टिव होने का जो मूड बना रखा था वो मूड छोड़ दिया। तो स्टूडेंट्स हैं, उम्मीद करता हूँ आपने ये समझ ली होंगी। अब हम बात करते हैं इसके mcqs के बारे में। तो स्टूडेंट, अब हम इसके mcq के बारे में बात करते हैं। What was the mood of the poet in the beginning of the poem? Poem के शुरुआत में उसका मूड कैसा था? तो इसका आंसर होगा ए, उसका मूड था सैड। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, What did crow shook on the poet? Crow ने क्या गिराया अपनी हलचल से पोइट के ऊपर? तो इसका आंसर है सी, dust of snow. हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Name the poetic device used in the line and saved some part. तो वो अलंकार के बारे में पूछ रहे हैं, अलंकार कौन सा था? तो जैसे कि हमने टेक्स्ट में पढ़ा था, इसमें अलंकार है ए, अलिट्रेशन, सेव्ड सम, दोनों में स की ध्वनि है। नेक्स्ट है what is the rhyme scheme of the poem. इसमें rhyme Scheme कौन सी है? rhyme Scheme के बारे में हमने पीछे बात की थी। तो इस पोएम में rhyme Scheme है B, A B A B C D C D. हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट अपलिफ्टेड हिज मूड, उसके मूड को किसने चेंज किया? तो इसका आंसर होगा falling of snow on his shoulder, the crow, hemlock tree and all the above. इसका आंसर डी होगा, सारी चीज़ों ने उसका मूड चेंज किया। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है the crow and the hemlock tree symbolize, दोनों किस चीज़ के प्रतीक हैं? तो इसका आंसर होगा ए, सोरो। प्रतीक तो वो सोरो के है, लेकिन इन्होंने उसका मूड चेंज किया। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है what did the dust of snow affect the poet. Poet के मूड को कैसे बदलाव किया, कैसे चेंज किया? It changed his mood. इसका आंसर होगा बी, पोइट के मूड को dust of snow ने चेंज किया था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है what does dust of snow represent, क्या बताना चाहता है पोइट हमें? Healing power of nature. Dust of snow से उसका मूड चेंज हो गया था, इसका मतलब उसके अंदर के दुख को रिमूव कर दिया था। इस प्रकार the healing power of nature इससे प्रतीत होता है। Why does the poet call it dust of snow? Dust मतलब होता है धूल, तो dust of snow से पोइट क्या बताना चाहता है? Snow particles were too tiny, बहुत छोटे और महीन कण होते हैं, इसके कारण पोइट ने इसको dust of snow कहा है। हमारा अगला क्वेश्चन है what are the two negative creatures that Frost used as carriers of positivity. वो कौन से दो नेगेटिव क्रिएचर है जिनको वो सकारात्मक रूप से यूज करते हैं? तो उसमें हमने पढ़ा था हेमलॉक ट्री एंड क्रो दोनों ही नेगेटिव अप्रोच वाले हैं, लेकिन पोइट ने इनको पॉजिटिव लिया है। तो चैनल को सब्सक्राइब करें। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो को दो तीन बार देखें ताकि आपकी ये चीज़ें याद हो जाए, लर्न हो जाए। Thank you.